Hello everyone, welcome back to our channel. दोस्तों, आज के वीडियो में हम flax seeds की बात करने वाले हैं। आखिर ये flax seeds होते क्या हैं, ये हमें किन किन समस्याओं से सुरक्षित रखते हैं और क्या vitiligo पेशेंट्स के लिए flax seeds फायदेमंद हैं? आज के वीडियो में हम इन सारी बातों को जानेंगे, तो वीडियो में एंड तक बने रहें। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल कर्मा आयुर्वेदा ल्यूकोडर्मा को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस को आप सबसे पहले देख सकें। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। Flax seeds को आमतौर पर अलसी के बीज के रूप में भी जाना जाता है, तो कई लोग इसे तीसी के नाम से भी जानते हैं, जिसका प्रयोग कई तरह के घरेलू व्यंजनों में होता है। भारत में flax seeds सफ़ेद, पीले, लाल या थोड़े से काले रंग के होते हैं। आमतौर पर अलसी बीज तेल, पाउडर, गोलियां, कैप्सूल और आटे के रूप में उपयोग किए जाते हैं। अगर अलसी में पाए जाने वाले पोषक तत्वों की बात करें तो ये एंटीऑक्सीडेंट, प्रोटीन, fibre और पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड जैसे कि अल्फा लिनोलेनिक एसिड या omega-3 फैटी एसिड जैसे तत्वों को अपने भीतर समेटे पड़ा है। इन पोषक तत्वों का सेवन कर हम कब्ज, diabetes, high cholesterol, heart problem, cancer और अन्य कई समस्याओं में कमी ला सकते हैं। इसके अलावा अगर हम vitiligo पेशेंट्स की बात करें तो अलसी के बीज में पाया जाने वाला पोषक तत्व omega-3 फैटी एसिड को ज़्यादा मात्रा में अपने भीतर शामिल कर हम vitiligo के साथ और भी कई तरह की स्किन रिलेटेड समस्याओं को दूर कर सकते हैं। साथ ही flax seed oil, walnut chia seeds आदि भी vitiligo पेशेंट्स के लिए फायदेमंद है। तो अगर आप vitiligo की समस्या से खुद को सुरक्षित रखना चाहते हैं तो flax seeds का सेवन आपके लिए लाभकारी है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही आप अपने विचार हमें कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। अगर आप vitiligo से जुड़ी किसी भी तरह की समस्या के बारे में कुछ भी जानना चाहते हैं तो कर्मा आयुर्वेदा से संपर्क कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। कर्मा आयुर्वेदा उपचार केंद्र में आपको vitiligo से जुड़ी सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान मिलता है और यह उपचार पूरी तरह से प्राकृतिक है, जिसका कोई दुष्प्रभाव नहीं होता। कर्मा आयुर्वेदा उपचार केंद्र में आपको सफल इलाज के साथ-साथ एक बेहतर आहार की जानकारी भी दी जाती है, जो कि आपकी हेल्थ को बेहतर बनाता है। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें। नमस्कार।